Hello everyone, welcome to Competitive Exam Academy. आज के इस वीडियो में हम कवर करेंगे राष्ट्रीय नियुक्तियां, यानी कि 2023 में जितने भी नेशनल अपॉइंटमेंट जो हुए हैं नए, उनको इस वीडियो में हम कवर करेंगे। और इस वीडियो का जो PDF फाइल है आपको TELEGRAM चैनल से मिल जाएगा, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा क्वेश्चन है, भारत के नए औषधि महानियंत्रक यानी कि drug controller general of India कौन बने हैं? तो भारत के नए औषधि महानियंत्रक ड्रग कंट्रोल जनरल बने हैं राजीव सिंह रघुवंशी। और drugs controller general of India की जो स्थापना हुई थी 14 अगस्त 2019 को हुआ था और DCGI का मुख्यालय जो है नई दिल्ली में है। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक जिसे नाबार्ड के नाम से जाना जाता है, इसके नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो नाबार्ड के नए अध्यक्ष बने हैं के वी साजी। और नाबार्ड का फुल फॉर्म होता है national bank for agriculture and rural development. और नाबार्ड नाबार्ड की जो स्थापना हुई थी उन्नीस सौ बयासी में हुआ था, हेडक्वार्टर मुंबई में है। और शिव रमन समिति के सिफारिश पे नाबार्ड की स्थापना हुई थी। अगला क्वेश्चन है, इंडियन एयरफोर्स के नए महानिदेशक कौन बने हैं? तो इंडियन एयरफोर्स के यानी भारतीय वायुसेना के नए महानिदेशक जो बने हैं, डायरेक्टर जनरल बने हैं, संजीव कपूर बने हैं। और इंडियन एयरफोर्स की जो स्थापना हुई थी 8 अक्टूबर 1932 को हुआ था। इंडियन एयरफोर्स का मुख्यालय नई दिल्ली में है। चूँकि इंडियन एयरफोर्स की स्थापना 8 अक्टूबर को हुआ था, इसीलिए हर साल जो वायुसेना दिवस है 8 अक्टूबर को मनाया जाता है। और वर्तमान समय में भारतीय वायुसेना के नए प्रमुख हैं विवेक राम चौधरी। और भारतीय वायुसेना के नए उप प्रमुख कौन हैं? तो भारतीय वायुसेना के नए उप प्रमुख हैं अमनप्रीत सिंह। अगला क्वेश्चन है, institute of chartered accounts of India यानी कि ICAI के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो ICAI के नए अध्यक्ष बने हैं Aniket Sunil Talati. Aniket Sunil Talati institute of chartered account of India के नए अध्यक्ष बने हैं। और जो उपाध्यक्ष कौन है यानी कि वाइस प्रेसिडेंट कौन है? तो ICAI के जो वाइस प्रेसिडेंट हैं रंजीत कुमार अग्रवाल हैं। अगला क्वेश्चन है, रेलवे बोर्ड के नए अध्यक्ष और CEO कौन बने हैं? तो रेलवे बोर्ड के नए अध्यक्ष और CEO बने हैं अनिल कुमार लाहोटी। अनिल कुमार लाहोटी। और इंडियन रेलवे की स्थापना 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन को हुआ था, मुख्यालय नई दिल्ली में है और वर्तमान समय में रेल मंत्री हैं अश्विनी वैष्णव।
भारत के दूसरे चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ यानी कि सीडीएस कौन बने हैं? तो भारत के जो सेकंड नंबर के जो चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ बने हैं लेफ्टिनेंट जनरल अनिल चौहान बने हैं। और अगर आपसे पूछा जाए कि भारत के पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ कौन थे, तो भारत के पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ थे जनरल बिपिन रावत, जनरल बिपिन रावत। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में सीआरपीएफ के महानिदेशक डायरेक्टर जनरल कौन बने हैं? तो सीआरपीएफ के महानिदेशक बने हैं सुजाय लाल थाउसेन, सुजाय लाओ थाउसेन। और सीआरपीएफ का फुल फॉर्म होता है central reserve police force, central reserve police force. और स्थापना हुआ था सीआरपीएफ का 27 जुलाई उन्नीस सौ उनतालीस को। मुख्यालय है नई दिल्ली में। और सीआरपीएफ का जो मोटो है सेवा और निष्ठा है। अगला क्वेश्चन है, आईटीबीपी के डायरेक्टर जनरल कौन बने हैं, यानी आईटीबीपी के महानिदेशक कौन बने हैं? तो आईटीबीपी के महानिदेशक बने हैं अनिश दयाल सिंह। अनिश दयाल सिंह आईटीबीपी के डायरेक्टर जनरल बने हैं। और आईटीबीपी का फुल फॉर्म होता है इंडो तिब्बतन बॉर्डर पुलिस, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ बासठ में हुआ था। और आईटीबीपी का जो हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में है। और आईटीबीपी का जो मोटो है शौर्य दृढ़ दृढ़ता कर्मनिष्ठा, शौर्य दृढ़ता कर्मनिष्ठा जो है आईटीबीपी का मोटो है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय सेना में पहली महिला लड़ाकू पायलट कौन बनी है? तो भारतीय महिला सेना में पहली महिला लड़ाकू पायलट बनी है कैप्टन अभिलाषा बराक, कैप्टन अभिलाषा बराक जो कि हरियाणा से बिलोंग करती हैं। अगला क्वेश्चन है, दुनिया के सबसे ऊंचे युद्ध स्थल सियाचिन में तैनात होने वाली पहली महिला आर्मी ऑफिसर कौन बनी है? तो जो सियाचिन है ये दुनिया का सबसे ऊंचा युद्ध स्थल है, यानी वार प्लेस है जो सबसे ऊंचाई पे है। और यहाँ पे जो तैनात होने वाली पहली महिला आर्मी ऑफिसर बनी है कैप्टन शिवा चौहान बनी है। कौन बनी है? कैप्टन शिवा चौहान। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में सीआरपीएफ में रैपिड एक्शन फोर्स की पहली महिला इंस्पेक्टर जनरल के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? सीआरपीएफ में रैपिड एक्शन फोर्स की पहली महिला इंस्पेक्टर जनरल के रूप में नियुक्त किया गया है एनी अब्राहम को, एनी अब्राहम को। अगला क्वेश्चन है, सीआरपीएफ के बिहार सेक्टर की पहली महिला इंस्पेक्टर जनरल के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो बिहार सेक्टर की पहली महिला इंस्पेक्टर जनरल के रूप में नियुक्त किया गया है सीमा ढूंढिया को, सीमा ढूंढिया को। अगला क्वेश्चन है, भारत के पचासवें मुख्य न्यायाधीश कौन बने हैं? भारत के पचासवें मुख्य न्यायाधीश बने हैं डी वाई चंद्रचूड़, यानी कि धनंजय यशवंत चंद्रचूड़।
अगला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण यानी कि National Highway Authority of India के नए प्रेसिडेंट कौन बने हैं? तो National Highway Authority of India के नए प्रेसिडेंट बने हैं संतोष कुमार यादव। और National Highway Authority of India का जो स्थापना 1928 में हुआ था, मुख्यालय नई दिल्ली में है। अगला क्वेश्चन है, भारत के नए महान्यायवादी यानी कि अटॉर्नी जनरल कौन बने हैं? तो भारत के नए महान्यायवादी बने हैं, अटॉर्नी जनरल बने हैं आर वेंकट रमण रमणी। आर वेंकट रमण रमणी ये सोलहवें नंबर के अटॉर्नी जनरल बने हैं इंडिया के। अगला क्वेश्चन है, भारत के नए उप राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार कौन बने हैं? तो जो उप राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार बने हैं यानी वाइस नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र जो बने हैं, इनका नाम है पंकज कुमार सिंह। और आपसे पूछा जाए भारत के जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र यानी कि राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार कौन है, तो ये हैं अजित डोभाल, अजित डोभाल। अगला क्वेश्चन है, Table Tennis Federation of India की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? तो Table Tennis Federation of India की पहली महिला अध्यक्ष बनी है मेघना अहलावत, मेघना अहलावत। और Table Tennis Federation of India की स्थापना 1926 को हुआ था। महासचिव अरुण कुमार बनर्जी हैं और भारतीय बैडमिंटन संघ के जो अध्यक्ष हैं हेमंत बिस्वा शर्मा हैं। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय सांख्यिकी आयोग यानी कि नेशनल स्टैटिकल कमीशन के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो नेशनल स्टैटिकल कमीशन के नए अध्यक्ष बने हैं राजू लक्ष्मण करिंदर, लाजू, राजू लक्ष्मण करिंद, करिंदकर, राजू लक्ष्मण करिंदकर जो बने हैं नेशनल स्टैटिकल कमीशन के नए अध्यक्ष यानी कि राष्ट्रीय सांख्यिकी आयोग के नए अध्यक्ष बने हैं। और नेशनल स्टैटिकल कमीशन का जो गठन हुआ था 2005 में हुआ था, मुख्यालय नई दिल्ली में है। नागरिक उड्डयन महानिदेशालय यानी directorate general of civil aviation के नए महानिदेशक यानी डायरेक्टर जनरल कौन बने हैं? तो नागरिक उड्डयन महानिदेशालय के नए महानिदेशक बने हैं विक्रम देवदत्त, विक्रम देवदत्त। भारत के उपराष्ट्रपति कौन बने हैं? तो भारत के उपराष्ट्रपति बने हैं जगदीप धनखड़। और राष्ट्रपति कौन है? राष्ट्रपति हैं द्रौपदी मुर्मू। अगला क्वेश्चन है, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज एनएसई के नए एमडी यानी managing director and CEO chief executive officer कौन बने हैं? तो नेशनल स्टॉक एक्सचेंज के नए एमडी सीईओ बने हैं आशीष कुमार चौहान। और बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के नए एमडी सीईओ हैं Sundar Raman Ramamurthy. Bombay stock exchange के जो नए अध्यक्ष बने हैं एस एस मुंद्रा बने हैं, एस एस मुंद्रा।
अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग यानी कि नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो राष्ट्रीय मानव अधिकार के नए अध्यक्ष बने हैं अरुण कुमार मिश्रा। और नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन की स्थापना 12 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को किया गया था। और नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन का जो मुख्यालय है नई दिल्ली में है। नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन के अध्यक्ष हैं अरुण कुमार मिश्रा। और अगर आपसे पूछा जाए कि राष्ट्रीय पिछड़ा आयोग के अध्यक्ष कौन हैं, तो पिछड़ा आयोग के अध्यक्ष हैं हंसराज गंगाराम अहीर। और राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग के अध्यक्ष कौन है, तो अल्पसंख्यक आयोग के अध्यक्ष हैं इकबाल सिंह लालपुरा, इकबाल सिंह लालपुरा। अगला क्वेश्चन है, भारतीय लागत लेखाकार संस्थान यानी institute of cost accounts of India के नए प्रेसिडेंट कौन बने हैं? तो भारतीय लागत लेखाकार संस्थान के नए अध्यक्ष बने हैं विजेंद्र शर्मा। स्थापना हुई थी 1 जुलाई उन्नीस सौ उनचास को और भारतीय लागत लेखाकार संस्थान का जो मुख्यालय है कोलकाता में है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय तिब्बत सीमा पुलिस बल Indo Tibetan border police force के नए महानिदेशक कौन बने हैं? तो Indo Tibetan border police force के नए महानिदेशक बने हैं अनीश दयाल सिंह। और Indo Tibetan border police force की जो स्थापना हुई थी 24 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ को हुआ था, मुख्यालय नई दिल्ली में है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय दूरसंचार विनियामक प्राधिकरण यानी कि टी आर ए आई ट्राई यानी कि telecom regulatory authority of India के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो telecom regulatory authority of India के नए अध्यक्ष, नए प्रेसिडेंट बने हैं doctor P D Vaghela. Doctor P D Vaghela telecom regulatory authority of India के नए प्रेसिडेंट बने हैं। अगला क्वेश्चन है, रिसर्च एंड एनालिसिस विंग्स यानी रॉ के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? इनको फिर से अपॉइंटमेंट किया गया है, इससे पहले यही थे जिनका नाम है सामंत गोयल। तो सामंत गोयल को रिसर्च एंड एनालिसिस विंग यानी रॉ के फिर से प्रेसिडेंट बनाया गया है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान आई सी ए आर, जिसका फुल फॉर्म है Indian council of agriculture research के नए महानिदेशक यानी डायरेक्टर जनरल कौन बने हैं? तो Indian council of agriculture research के नए महानिदेशक बने हैं हिमांशु पाठक। और आई सी ए आर यानी कि Indian council of agriculture research की जो स्थापना हुई थी 15 जुलाई उन्नीस सौ उनतीस को हुआ था, मुख्यालय जो है नई दिल्ली में है। अगला क्वेश्चन है, अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ यानी कि all India football federation A I F F के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन के नए अध्यक्ष बने हैं कल्याण चौबे। और ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन की स्थापना 23 जून उन्नीस सौ सैंतीस को हुआ था, मुख्यालय नई दिल्ली में है।
अगला क्वेश्चन है, भारतीय अंतरिक्ष संघ यानी कि इंडियन स्पेस एसोसिएशन के पहले अध्यक्ष कौन बने हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि इनका पहली बार नियुक्ति की गया है। तो भारतीय अंतरिक्ष संघ के पहले अध्यक्ष बने हैं जयंत पाटिल। कौन बने हैं? जयंत पाटिल। क्या बने हैं? भारतीय अंतरिक्ष संघ के पहले अध्यक्ष बने हैं। और उपाध्यक्ष कौन है? उपाध्यक्ष हैं राहुल वत्स। राहुल वत्स। अगला क्वेश्चन है, भारत के नए केंद्रीय सतर्कता आयुक्त यानी कि central vigilance commissioner, central vigilance commissioner कौन बने हैं? तो वर्तमान समय में जो नए केंद्रीय सतर्कता आयुक्त बने हैं सुरेश पटेल बने हैं। कौन बने हैं? सुरेश पटेल। अगला क्वेश्चन है, भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग यानी सीसीआई, इसका फुल फॉर्म है कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया। तो कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया के नए प्रेसिडेंट कौन बने हैं? तो कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया की जो नए अध्यक्ष बनी हैं ये बनी हैं संगीता वर्मा। और कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया की जो स्थापना हुई थी 14 अक्टूबर 2003 को हुआ था, मुख्यालय नई दिल्ली में है। अगला क्वेश्चन है, राज्यसभा के नए महासचिव कौन बने हैं? राज्यसभा के नए महासचिव बने हैं प्रमोद चंद्र मोदी। और आपको ये भी होना चा-, याद होना चाहिए कि राज्यसभा के जो उपसभापति हैं हरिवंश नारायण सिंह हैं। राज्यसभा के विपक्ष के नेता हैं मल्लिकार्जुन खड़गे। राज्यसभा में सदन के नेता हैं पीयूष गोयल। राज्यसभा की जो आचार समिति के जो नए अध्यक्ष हैं ये हैं प्रकाश जावड़ेकर। अगला क्वेश्चन है, किसे सड़क संगठन यानी कि बी आर ओ यानी कि बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन का नया महानिदेशक यानी डायरेक्टर जनरल नियुक्त किया गया है? तो बी आर ओ के जो नए डायरेक्टर जनरल नियुक्त किए गए हैं राजीव चौधरी नियुक्त किए गए हैं। बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना 7 मई 1960 को हुआ था, मुख्यालय नई दिल्ली में है। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय महिला आयोग नेशनल वीमेन कमीशन की वर्तमान अध्यक्ष कौन है? तो राष्ट्रीय महिला आयोग के वर्तमान अध्यक्ष हैं रेखा शर्मा। अगला क्वेश्चन है, भारतीय विमानन प्राधिकरण एविएशन अथॉरिटी ऑफ इंडिया के नए अध्यक्ष कौन नियुक्त हुए हैं? तो भारतीय विमानन प्राधिकरण के नए अध्यक्ष नियुक्त हुए हैं संजीव कुमार। कौन बने हैं? अगला क्वेश्चन है, भारतीय आयुर्विज्ञान अनुसंधान परिषद यानी कि I C M R Indian council medical research के नए महानिदेशक कौन बने हैं? तो आई सी एम आर के नए महानिदेशक बने हैं राजीव बहल। राजीव बहल आई सी एम आर के नए महानिदेशक बने हैं। अगला क्वेश्चन है, तेल एवं प्राकृतिक गैस निगम के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो तेल एवं प्राकृतिक गैस के नए अध्यक्ष बने हैं अरुण कुमार सिंह। अरुण कुमार सिंह। स्थापना हुई थी 14 अगस्त 1956 को और मुख्यालय है नई दिल्ली।
अगला क्वेश्चन है, steel authority of India limited यानी कि सेल की पहली महिला अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया की पहली महिला अध्यक्ष नियुक्त किया गया है सोमा मंडल को। और स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया की जो स्थापना हुई थी 14 जनवरी उन्नीस सौ चौवन को हुआ था, मुख्यालय नई दिल्ली में है। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय जांच एजेंसी यानी कि नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी के नए महानिदेशक कौन बने हैं? तो नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी एनआईए के नए महानिदेशक बने हैं दिनकर गुप्ता। कौन बने हैं? दिनकर गुप्ता। और नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी की स्थापना 2009 में किया गया था और एनआईए का जो मुख्यालय है नई दिल्ली में है। अगला क्वेश्चन है, भारत के नए लेखा महानियंत्रक कौन बने हैं? लेखा महानियंत्रक का मतलब कंट्रोलर जनरल ऑफ अकाउंट्स। तो भारत के नए लेखा महानियंत्रक बने हैं, सीजीए बने हैं एस एस दुबे। कौन बने हैं? एस एस दुबे। और ये 28वें नंबर के लेखा महानियंत्रक बने हैं। अगला क्वेश्चन है, सशस्त्र सीमा बल की नई महिला महानिदेशक कौन बनी है? तो सशस्त्र सीमा बल की नई महिला महानिदेशक बनी है रश्मि शुक्ला। और सशस्त्र सीमा बल की जो स्थापना हुई थी 20 दिसंबर उन्नीस को हुआ था, मुख्यालय नई दिल्ली में है। और इसका मोटो है सशस्त्र सीमा बल का service security and brotherhood, service security and brotherhood. अगला क्वेश्चन है, नीति आयोग के नए सीईओ कौन बने हैं? तो नीति आयोग के नए सीईओ बने हैं B V R Subrahmanyam. B V R Subrahmanyam जो हैं नीति आयोग के नए सीईओ बने हैं। और नीति आयोग का फुल फॉर्म है national institute of transforming India. स्थापना 1 जनवरी को हुआ था, मुख्यालय नई दिल्ली में है। नीति आयोग के जो प्रेसिडेंट होते हैं, अध्यक्ष होते हैं, हमेशा प्रधानमंत्री होते हैं। तो इस समय जो प्रधानमंत्री हैं नरेंद्र मोदी हैं, जो नीति आयोग के अध्यक्ष हैं। और उपाध्यक्ष हैं सुमन के बेरी, सुमन के बेरी। अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय विद्युत नियामक आयोग के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो केंद्रीय विद्युत नियामक आयोग के यानी कि सेंट्रल इलेक्ट्रिक रेगुलेटरी कमीशन के जो नए अध्यक्ष बने हैं जिष्णु बरुआ बने हैं। कौन बने हैं? जिष्णु बरुआ केंद्रीय विद्युत नियामक आयोग के नए अध्यक्ष बने हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड यानी कि नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड के नए प्रबंध निदेशक के रूप में किसे चुना गया है? तो नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड के नए प्रबंध निदेशक के रूप में चुना गया है मिनेश शाह को। मिनेश शाह बने हैं राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड के नए प्रबंध निदेशक। और नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड की जो स्थापना हुई थी 1965 को हुआ था और हेडक्वार्टर है आनंद, गुजरात में।
अगला क्वेश्चन है, भारतीय ओलंपिक संगठन की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? तो इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन की पहली महिला अध्यक्ष बनी है PT Usha. Indian Olympic Association की स्थापना 1927 को हुआ था, मुख्यालय नई दिल्ली में है। इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन के जो फाउंडर हैं हैरी बक और आर्थर नोहेरन हैं और सीनियर वाइस प्रेसिडेंट हैं इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन के अजय पटेल। हॉकी इंडिया के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? हॉकी इंडिया के नए अध्यक्ष बने हैं दिलीप टर्की। हॉकी इंडिया का स्थापना 20 मई 2009 को किया गया था, मुख्यालय नई दिल्ली में है। अगर आपसे पूछा जाए कि मेंस हॉकी कोच कौन है, तो मेंस हॉकी टीम के जो कोच हैं क्रैग फुल्टन, इनका अभी हाल ही में नियुक्ति किया गया, तो ये इंपॉर्टेंट है। और विमेंस हॉकी कोच कौन है, तो विमेंस हॉकी कोच हैं जेनेक सोपमैन। जेनेक सोपमैन जो हैं ये महिला हॉकी टीम के कोच हैं और पुरुष हॉकी टीम के कोच हैं क्रैग फुल्टन। अंतर्राष्ट्रीय हॉकी संगठन यानी कि इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन के अध्यक्ष कौन बने हैं? तो अंतर्राष्ट्रीय हॉकी संगठन के अध्यक्ष बने हैं शेख मोहम्मद बिन सैयद। शेख मोहम्मद बिन सैयद जो हैं ये अंतर्राष्ट्रीय हॉकी संगठन के अध्यक्ष बने हैं। और इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन की जो स्थापना हुई थी 7 जनवरी 1924 को हुआ था, मुख्यालय लुआजेन स्विट्ज़रलैंड में है। और इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन के जो फाउंडर हैं पाल लेओटी हैं। और इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन का जो मोटो है fair play friendship forever है। मैं स्टैटिक जीके इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि कभी-कभी क्वेश्चन एग्जाम में पूछ लेता है कि इसरो का जो मोटो क्या है, इसरो के स्थापना कब हुई थी, डीआरडीओ की स्थापना कब हुई थी, तो इसलिए बता रहे हैं। और इस वीडियो को अगर जितनी बार देखेंगे उतनी बार आपको ये रिवाइज हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड के अध्यक्ष कौन बने हैं? तो बीसीसीआई के जो नए अध्यक्ष बने हैं रोजर बिन्नी बने हैं। और बीसीसीआई का जो स्थापना हुआ था 1928 में हुआ था, मुख्यालय मुंबई में है। वाइस प्रेसिडेंट है बीसीसीआई के राजीव शुक्ला और सेक्रेटरी जनरल हैं जैसा। और अगर आपसे पूछे आईपीएल यानी कि इंडियन प्रीमियर लीग के नए अध्यक्ष कौन बने हैं, तो इंडियन प्रीमियर लीग के नए अध्यक्ष बने हैं अरुण सिंह धूमल। अरुण सिंह धूमल जो हैं ये इंडियन प्रीमियर लीग के नए अध्यक्ष बने हैं। अगला क्वेश्चन है, अखिल भारतीय रबर उद्योग संघ यानी कि all India rubber industries association के अध्यक्ष कौन बने हैं? तो all India rubber industries association के अध्यक्ष बने हैं रमेश केजरीवाल। कौन बने हैं? रमेश केजरीवाल जो बने हैं अखिल भारतीय रबर उद्योग संघ के अध्यक्ष बने हैं। और all India rubber industries association का जो स्थापना हुआ था 1945 को हुआ था, मुख्यालय मुंबई में है।
अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय सोलर संगठन यानी कि इंटरनेशनल सोलर अलायंस के अध्यक्ष कौन बने हैं? तो अंतर्राष्ट्रीय सोलर संगठन के अध्यक्ष बने हैं आर के सिंह। और इंटरनेशनल सोलर अलायंस की जो स्थापना हुई थी 30 नवंबर 2015 को हुआ था। मुख्यालय जो है इंटरनेशनल सोलर अलायंस का गुरुग्राम हरियाणा में है। डायरेक्टर जनरल हैं अजय माथुर और इंटरनेशनल सोलर अलायंस के जो फाउंडर हैं नरेंद्र मोदी और फ्रैंकोइस होलैंडी हैं। नरेंद्र मोदी और फ्रैंकोइस होलैंडी जो हैं इंटरनेशनल सोलर अलायंस के फाउंडर हैं। अगला क्वेश्चन है, federation of Indian chambers of commerce and industry यानी कि फिक्की के नए महासचिव बने कौन बने हैं? तो फिक्की के जो नए महासचिव बने हैं शैलेश पाठक बने हैं। कौन बने हैं? शैलेश पाठक। फिक्की का फुल फॉर्म होता है federation of Indian chamber of commerce and industries. स्थापना 1927 को हुआ था। मुख्यालय नई दिल्ली में है। फाउंडर हैं घनश्याम दास बिरला और वर्तमान समय में जो फिक्की के अध्यक्ष हैं सुब्रकांत पांडा हैं। कौन है? सुब्रकांत पांडा। अगला क्वेश्चन है, इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉटिकल फेडरेशन यानी कि आईएएफ के उपाध्यक्ष कौन बने हैं? तो इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉटिकल फेडरेशन के उपाध्यक्ष बने हैं, वाइस प्रेसिडेंट बने हैं डॉक्टर अनिल कुमार। अगला क्वेश्चन है, Indo American chamber of commerce के अध्यक्ष कौन बने हैं? Indo American chamber of commerce के अध्यक्ष बने हैं ललित भसीन। ललित भसीन। मेटा इंडिया के उपाध्यक्ष कौन हैं? तो मेटा इंडिया के जो वाइस प्रेसिडेंट हैं ये हैं संध्या देवनाथन। संध्या देवनाथन जो कि एक महिला हैं, इन्हें मेटा इंडिया का उपाध्यक्ष बनाया गया है। अगला क्वेश्चन है, फीफा की तीसरी बार अध्यक्ष कौन बने हैं? फीफा के तीसरी बार अध्यक्ष बने हैं गियानी इन्फेंटिनो। फीफा का फुल फॉर्म है federation international the football association. स्थापना 1 मई 1904 को हुआ था और फीफा का हेडक्वार्टर ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में है। अगला क्वेश्चन है, इंटरनेशनल इलेक्ट्रोटेक्निकल कमीशन के उपाध्यक्ष कौन बने हैं? तो इंटरनेशनल इलेक्ट्रोटेक्निकल कमीशन के जो वाइस प्रेसिडेंट बने हैं ये बने हैं Bimal Mahendru. Bimal Mahendru international electrotechnical commission के उपाध्यक्ष बने हैं। और इंटरनेशनल इलेक्ट्रोटेक्निकल कमीशन का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? तो इसका हेडक्वार्टर जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। अगला क्वेश्चन है, energy efficiency services limited E E S L के मुख्य कार्यकारी अधिकारी यानी कि चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर किसे नियुक्त किया गया है? तो ई ई एस एल यानी कि एनर्जी एफिशिएंसी सर्विसेज लिमिटेड के मुख्य जो कार्यकारी नियुक्त किया गया है विशाल कपूर को बनाया गया है। और एनर्जी एफिशिएंसी सर्विसेज लिमिटेड की स्थापना 2009 में किया गया था। मुख्यालय नई दिल्ली में है और चेयरमैन है के श्रीकांत।
अगला क्वेश्चन है, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद गन्ना प्रजनन संस्थान की पहली महिला महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया है? तो भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के गन्ना प्रजनन संस्थान के पहली महिला महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है डॉक्टर जी हेमप्रभा को, डॉक्टर जी हेमप्रभा को। तो Indian Council of Agriculture Research sugar cane breeding institute जिसे कहा जाता है भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद गन्ना प्रजनन संस्थान, तो इसकी पहली महा, महिला महानिदेशक बनी है डॉक्टर जी हेमप्रभा। और स्थापना कब हुआ था? स्थापना हुआ था 1912 में। और मुख्यालय कहाँ पे है? I C A R S B I का कोयम्बटूर तमिलनाडु में है। अगला क्वेश्चन है, Bharat petroleum corporation limited B P C L के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के रूप में अतिरिक्त प्रभार किसे दिया गया है? तो बीपीसीएल के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के रूप में अतिरिक्त प्रभार दिया गया है जी कृष्ण कुमार को। किसको दिया गया है? जी कृष्ण कुमार को। और भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड की स्थापना उन्नीस सौ बावन में हुआ था, मुख्यालय मुंबई महाराष्ट्र में है। अगला क्वेश्चन है, खाद्य एवं सार्वजनिक वितरण विभाग यानी कि department of food and public distribution के सचिव सेक्रेटरी के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो department of food and public distribution खाद्य एवं सार्वजनिक वितरण विभाग के जो सचिव सेक्रेटरी के रूप में नियुक्त किया गया है संजीव चोपड़ा को नियुक्त किया गया है। अभी हाल ही में जो सेक्रेटरी नियुक्त किए गए हैं उनको भी आपको यहाँ पे देख लेना है। जो फॉरेन सेक्रेटरी हैं यानी विदेश सचिव हैं विनय मोहन क्वात्रा। विज्ञान इंजीनियरिंग अनुसंधान बोर्ड यानी कि science and engineering research board के जो सेक्रेटरी बने हैं, सचिव बने हैं, डॉक्टर अखिलेश गुप्ता बने हैं। डिफेंस सेक्रेटरी कौन है, रक्षा सचिव कौन है? तो रक्षा सचिव है श्री गिरधर अरमाने, श्री गिरधर अरमाने। और रेवेन्यू सेक्रेटरी कौन है यानी राजस्व सचिव कौन है? तो संजय मल्होत्रा हैं। रक्षा मंत्रालय में पूर्व सैनिक कल्याण विभाग के सचिव कौन है? तो रक्षा मंत्रालय में पूर्व सैनिक कल्याण विभाग यानी कि जो फोर्स वेलफेयर डिपार्टमेंट के जो सचिव हैं, सेक्रेटरी हैं, विजय कुमार सिंह हैं। वाणिज्य एवं उद्योग यानी कि कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज मिनिस्ट्री के तहत वाणिज्य विभाग के सचिव कौन बने हैं? तो वाणिज्य विभाग के जो सचिव बने हैं सुनील बर्थवाल बने हैं। अगला क्वेश्चन है, बायजू ने किसको अपने सामाजिक प्रभाव सभी के लिए शिक्षा के लिए पहले वैश्विक ब्रांड एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किया है? तो ये नियुक्त किया है बायजू ने लियोनेल मेसी को। और किस लिए लिया नियुक्त किया है? सभी के लिए शिक्षा के लिए पहले वैश्विक ब्रांड एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किया है बायजू ने लियोनेल मेसी को।
अगला क्वेश्चन है, रिलायंस इंडस्ट्रीज के स्वतंत्र निदेशक पाँच साल के लिए कौन बने हैं? तो रिलायंस इंडस्ट्रीज़ के स्वतंत्र निदेशक पाँच साल के लिए बने हैं के वी कामत। कौन बने हैं? के वी कामत। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय स्मारक प्राधिकरण यानी कि नेशनल मोनूमेंट अथॉरिटी के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो नेशनल मोनूमेंट अथॉरिटी यानी राष्ट्रीय स्मारक प्राधिकरण के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया किशोर के बस्सा को। और नेशनल मोनूमेंट अथॉरिटी की स्थापना 2010 को किया गया था, हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारत के जो विधि आयोग यानी कि लॉ कमीशन ऑफ इंडिया का जो बाईसवां अध्यक्ष है किसे नियुक्त किया गया है? तो भारत के विधि आयोग के रूप के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है जस्टिस ऋतुराज अवस्थी को। और ये बाईसवें नंबर के विधि आयोग के अध्यक्ष हैं जिनका नाम है जस्टिस ऋतुराज अवस्थी। अगला क्वेश्चन है, global system for mobile communication association के निदेशक मंडल के उपाध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो गोपाल गोपाल विट्टल को गो global system for mobile communication association के निदेशक मंडल के उपाध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। और जो गोपाल विट्टल हैं ये भारतीय एयरटेल के एमडी और सीईओ हैं। अब बात करते हैं global system for mobile communication association के बारे में, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ पंचानवे में हुआ था, हेडक्वार्टर लंदन इंग्लैंड में है। अगला क्वेश्चन है, अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद यानी कि all India council for technical education, जिस, जिसको शॉर्ट में ए आई सी टी ई बोला जाता है, इसके जो अध्यक्ष प्रेसिडेंट कौन बने हैं? तो अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद all India council for technical education के अध्यक्ष बने हैं टी जी सीताराम। कौन बने हैं? टी जी सीताराम। तो all India council for technical education की स्थापना 1945 में हुआ था और मुख्यालय नई दिल्ली में है। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद यानी कि इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है ग्रेग बार्कले को, जो कि न्यूजीलैंड से बिलोंग करते हैं। और इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल की स्थापना 1909 में किया गया था, मुख्यालय दुबई यूएई यानी यूनाइटेड अरब अमीरात में है और मोटो है क्रिकेट फॉर गुड। अगला क्वेश्चन है, खादी और ग्राम उद्योग आयोग के वी आई सी के सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो के वी आई सी के सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया विनीत कुमार को। के वी आई सी इसका फुल फॉर्म होता है Khadi and village industries commission, जिसकी स्थापना 1956 में हुआ था, मुख्यालय मुंबई में है, चेयरमैन है मनोज कुमार। और किस मंत्रालय के अधीन आता है के वी आई सी? तो ये ministry of micro small and medium enterprises के मंत्रालय के अधीन आता है खादी विलेज इंडस्ट्रीज कमीशन।
अगला क्वेश्चन है, हाल ही में राज्य प्रसार प्रसारक प्रसार भारती के मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो राज्य प्रसारक प्रसार भारती के मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में नियुक्त किया गया है गौरव द्विवेदी को। किसको नियुक्त किया गया है? गौरव द्विवेदी को। और प्रसार भारती की स्थापना 22 नवंबर उन्नीस में किया गया था। मुख्यालय प्रसार भारती का नई दिल्ली में है। और वर्तमान समय में प्रसार भारती के जो सीईओ हैं शशि शेखर वेम्पति हैं, शशि शेखर वेम्पति। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में नीति आयोग के पूर्णकालिक सदस्य के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? नीति आयोग के पूर्णकालिक सदस्य के रूप में नियुक्त किया गया है अरविंद विरमानी को, अरविंद विरमानी को। नीति आयोग का फुल फॉर्म है national institution for transforming India. स्थापना 1 जनवरी 2015 को हुआ था। मुख्यालय नीति आयोग का नई दिल्ली में है। चेयरमैन है नरेंद्र मोदी, वाइस प्रेसिडेंट हैं सुमन बेरी, सीईओ हैं श्री वी वी आर सुब्रमण्यम, जो कि अभी हाल ही में नियुक्त किए गए हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में तेल और प्राकृतिक गैस निगम यानी कि O N G C oil natural and gas corporation के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ओ एन जी सी के प्रेसिडेंट और एम डी के रूप में नियुक्त किया गया है अरुण कुमार सिंह को। ओ एन जी सी की स्थापना उन्नीस सौ छप्पन में हुआ था, मुख्यालय नई दिल्ली में है। और अभी हाल ही में जितने भी अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक नियुक्त किए गए हैं उनको यहाँ पे हम देख लेते हैं। नेवली लिग्नाइट कॉरपोरेशन लिमिटेड, इसके जो अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक बने हैं प्रसन्ना कुमार मोटुपल्ली बने हैं। Gas authority of India limited के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक बने हैं Sandeep Kumar Gupta. Bharat petroleum corporation limited के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक बने हैं जी कृष्ण कुमार। भारत व्यापार संवर्धन संगठन के जो प्रेसिडेंट और जो एमडी बने हैं, प्रबंध निदेशक बने हैं एलसी गोयल बने हैं। और एचएमटी लिमिटेड के जो अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक हैं यस गिरीश कुमार। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में राष्ट्रीय पेंशन प्रणाली ट्रस्ट यानी कि नेशनल पेंशन सिस्टम ट्रस्ट के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो राष्ट्रीय पेंशन प्रणाली trust national pension system trust के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है सूरज भान को, सूरज भान को। पीएफआरडीए जिसका फुल फॉर्म है pension fund regulatory development authority, इसकी स्थापना 23 अगस्त 2003 को किया गया था। मुख्यालय नई दिल्ली में है। और पीएफआरडीए के जो चेयरमैन हैं सुप्रतिम बंदोपाध्याय हैं, सुप्रतिम बंदोपाध्याय जो हैं पीएफआरडीए के चेयरमैन हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत के चुनाव आयुक्त यानी कि इलेक्शन कमिश्नर ऑफ इंडिया के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो भारत के चुनाव आयुक्त के रूप में नियुक्त किया गया है अरुण कुमार गोयल को। और मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? तो जो मुख्य चुनाव आयुक्त यानी कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं ये हैं राजीव कुमार।
अगला क्वेश्चन है, हाल ही में वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद यानी कि council of scientific and industrial research यानी कि सी एस I R की पहली महिला महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो सी एस I R की पहली महिला महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है नल्लथम्बी कलैसेल्वी को। नल्लथम्बी कलैसेल्वी को सी एस I R की पहली महिला महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है। और C I S I C S I R की जो स्थापना हुई थी 26 सितंबर 1942 को हुआ था, मुख्यालय नई दिल्ली में है। और सी एस I R के जो चेयरमैन हमेशा जो होते हैं प्राइम मिनिस्टर होते हैं, तो इसलिए सी एस I R के वर्तमान समय में जो चेयरमैन हैं नरेंद्र मोदी हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय आयुध निर्माणी सेवा यानी कि इंडियन ऑर्डिनेंस फैक्ट्री सर्विस के महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इंडियन ऑर्डिनेंस फैक्ट्री सर्विस के महानिदेशक यानी डायरेक्टर जनरल के रूप में नियुक्त किया गया है संजीव किशोर को। ऑर्डिनेंस फैक्ट्री की जो स्थापना हुई थी 1935 को हुआ था, मुख्यालय जो है कोलकाता में है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसको ऑस्ट्रेलिया भारत संबंधों विशेष रूप से व्यापार, निवेश और परोपकार के लिए विशिष्ट सेवा के लिए ऑर्डर ऑफ ऑस्ट्रेलिया में नियुक्त किया गया है? तो अभी रतन टाटा को ऑर्डर ऑफ ऑस्ट्रेलिया में नियुक्त किया गया है। और किस लिए नियुक्त किया गया है? ऑस्ट्रेलिया भारत संबंधों विशेष रूप से व्यापार, निवेश और परोपकार के लिए इन्हें विशिष्ट सेवा के लिए ऑर्डर ऑफ ऑस्ट्रेलिया में नियुक्त किया गया है रतन टाटा को। अगला क्वेश्चन है, भारत में सॉरी वर्तमान में भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो के अध्यक्ष कौन है? तो इसरो के जो जो वर्तमान समय में अध्यक्ष हैं एस सोमनाथ हैं। और इसरो का फुल फॉर्म है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, जिसकी स्थापना 15 अगस्त 1969 को हुआ था। मुख्यालय इसरो का बेंगलुरु में है। और अगर आपसे पूछा जाए कि Thumba equatorial rocket launching station का जो मुख्यालय कहाँ पे है, तो थुम्बा इक्वेटोरियल रॉकेट लॉन्चिंग जो स्टेशन है ये है थुम्बा तिरुवनंतपुरम केरल में। सतीश धवन स्पेस सेंटर कहाँ है? ये श्रीकोटा आंध्र प्रदेश में है। और कुलशेखरपट्टनम लॉन्चिंग स्टेशन कहाँ पे है? तो ये तमिलनाडु में है। अगला क्वेश्चन है, वर्तमान में रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन यानी कि डी आर डी ओ के जो अध्यक्ष हैं कौन हैं? तो वर्तमान में डी आर डी ओ के अध्यक्ष हैं समीर वी कामत। और डी आर डी ओ का फुल फॉर्म होता है defence research and development organisation, जिसकी स्थापना 1 जनवरी उन्नीस सौ अंठावन में किया गया था। और डी आर डी ओ का जो हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में है।
अगला क्वेश्चन है, भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड यानी the Securities and Exchange Board of India, जिसका शॉर्ट नाम है सेबी, की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? तो सेबी की पहली महिला अध्यक्ष बनी है माधवी पुरी बुच। माधवी पुरी बुच जो है सेबी की पहली महिला अध्यक्ष बनी है। सेबी का जो स्थापना हुआ था 12 अप्रैल उन्नीस सौ अंठानवे को हुआ था। मुख्यालय मुंबई में है और सेबी एक्ट जो है 1992 का है। अगला क्वेश्चन है, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है एस एस मुंद्रा को। और बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के नए एमडी और सीईओ कौन बने हैं? तो Sundar Raman Ramamurthy Bombay stock exchange के नए एमडी सीईओ हैं। बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज की स्थापना 9 जुलाई 1875 में किया गया था और मुख्यालय जो है बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का मुंबई में है। अगला क्वेश्चन है, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का एमडी और सीईओ किसे नियुक्त किया गया है? नेशनल स्टॉक एक्सचेंज के एमडी और सीईओ बनाए गए हैं आशीष कुमार चौहान। और नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का जो मुख्यालय है मुंबई में है और स्थापना हुई थी उन्नीस सौ बानवे में। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग यानी कि National Commission for Schedule Caste का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो National Commission for Schedule Caste का जो अध्यक्ष नियुक्त किया गया है विजय सांपला को नियुक्त किया गया है। तो वर्तमान में राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के अध्यक्ष कौन है? विजय सांपला हैं। National Commission for Schedule Caste की जो स्थापना हुई हुई थी 1978 में हुई थी। अगला क्वेश्चन है, खुफिया ब्यूरो यानी कि इंटेलिजेंस ब्यूरो का निदेशक किसे नियुक्त किया गया है? इंटेलिजेंस ब्यूरो के निदेशक बनाए गए हैं तपन कुमार डेका, तपन कुमार डेका। और इंटेलिजेंस ब्यूरो का जो स्थापना हुआ था अठारह सौ सतासी में हुआ था। मुख्यालय इंटेलिजेंस ब्यूरो का जो है ये नई दिल्ली में है। अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय प्रत्यक्ष कर यानी कि सीबीडीटी यानी कि Central Board of Direct Taxes का नया चेयरमैन किसे नियुक्त किया गया है? तो Central Board of Direct Taxes का नया चेयरमैन नियुक्त किया गया है नितिन गुप्ता को। और Central Board of Direct Taxes का जो स्थापना हुआ था उन्नीस में हुआ था, किस एक्ट के तहत हुआ था? तो Central Board of Revenue Act 1963 के तहत हुआ था 1963 में Central Board of Direct Taxes की स्थापना। और मुख्यालय कहाँ पे है? नई दिल्ली में है। अगला क्वेश्चन है, वर्तमान में कांग्रेस के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? तो कांग्रेस के अध्यक्ष के रूप में चुना गया है मल्लिकार्जुन खड़गे को। अगला क्वेश्चन है, थल सेना प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? थल सेना प्रमुख के रूप में नियुक्त किया गया है मनोज पांडे को। और जो स्थापना हुआ था एक अप्रैल इंडियन एक अप्रैल अठारह सौ पंचानवे को हुआ था इंडियन आर्मी की स्थापना। मुख्यालय नई दिल्ली में है और भारतीय थल सेना दिवस जो मनाया जाता है हर साल पंद्रह जनवरी को मनाया जाता है।
अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड यानी कि C B S E central board of secondary education के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो central board of secondary education के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है निधि छिब्बर को। किसको नियुक्त किया गया है? निधि छिब्बर को। और central board of secondary education की जो स्थापना हुई थी 2 जुलाई उन्नीस सौ उनतीस को हुआ था, मुख्यालय नई दिल्ली में है। अगला क्वेश्चन है, कर्मचारी चयन आयोग के अध्यक्ष कौन बने हैं? यानी कि स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के अध्यक्ष कौन बने हैं? स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के अध्यक्ष बने हैं Kishore Kumar. Staff selection commission की स्थापना 1975 में हुआ था, मुख्यालय नई दिल्ली में है। अगला क्वेश्चन है, संघ लोक सेवा आयोग यानी कि यूपीएससी यानी कि यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? तो संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष बने हैं मनोज सोनी। और यूपीएससी की जो स्थापना हुई थी 1 अक्टूबर 1926 को हुआ था, मुख्यालय है नई दिल्ली में। अगला क्वेश्चन है, भारतीय तटरक्षक का महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया है? तो भारतीय तटरक्षक यानी कि इंडियन कोस्ट गार्ड का महानिदेशक डायरेक्टर जनरल नियुक्त किया गया है वीरेंद्र कुमार पठानिया को, वीरेंद्र कुमार पठानिया को। और भारतीय तटरक्षक का जो स्थापना हुआ था 18 अगस्त 1978 को हुआ था, मुख्यालय नई दिल्ली में है। मोटो है इंडियन कोस्ट गार्ड का वयम रक्षामः, वयम रक्षामः। वर्तमान समय में chief of the air staff कौन है, यानी एयर चीफ मार्शल कौन है? ये हैं विवेक राम चौधरी। और नौसेना अध्यक्ष कौन है? एडमिरल हरि कुमार, एडमिरल हरि कुमार। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड यानी कि नेशनल सिक्योरिटी गार्ड का महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया है? तो नेशनल सिक्योरिटी गार्ड का महानिदेशक नियुक्त किया गया है एम ए गणपति को, एम ए गणपति को नेशनल सिक्योरिटी गार्ड का महानिदेशक नियुक्त किया गया है। नेशनल सिक्योरिटी गार्ड की स्थापना 16 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी में किया गया था, मुख्यालय नई दिल्ली में है। और आदर्श वाक्य है नेशनल सिक्योरिटी गार्ड का, सर्वत्र सर्वोत्तम सुरक्षा, सर्वत्र सर्वोत्तम सुरक्षा। अगला क्वेश्चन है, नेशनल सांख्यिकी आयोग यानी नेशनल स्टैटिकल कमीशन का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो नेशनल स्टैटिकल कमीशन का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है राजीव लक्ष्मण कारिंदर को, राजीव लक्ष्मण कारिंदर को। और नेशनल स्टैटिकल कमीशन की जो स्थापना हुई थी 1 जून 2015 को हुआ था, मुख्यालय नई दिल्ली में है। और राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस 19 जून को मनाया जाता है हर साल पीसी महालनोबिस के जन्मदिवस पर। और अगर आपसे पूछा जाए कि इंडियन स्टैटिकल इंस्टीट्यूट कहाँ पे है, तो ये कोलकाता में है। तो इंडियन स्टैटिकल इंस्टीट्यूट कोलकाता में है और नेशनल स्टैटिकल कमीशन का जो हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है। तो आप कंफ्यूज बिल्कुल मत होना।